दोस्तो एक कहावत तो आपने सुनी होगी कि एक मेडिकल के पढ़ाई करने वाला डॉक्टर बनता है बीएट के पढ़ाई करने वाला टीचर बनता है लेकिन इंजिरिंग के पढ़ाई करने वाला एक्टर, पॉलिटेशन, सिंगर, बिजनेसमेंस लेकर चाय वाला, केले वाल अगला ठेले वाला तक बनता है और किसमत रही तो इंजीनियार भी बनता है और आज की जो हमारी कहानी है वह ऐसे ही एक सक्स की है जो सिविल इंजीनियार से बॉलिवुड का सबसे बड़ा और सबसे डराणा सैतान बना आज की कहानी है और रुद्ध अगरवाल की जिसको दरवाजा पुराना मंदिर जैसे फिल्मों से उन्होंने दर्शकों को खूब डराया था लंबे कत काठी और डरावनी सकल से वे खुंखार दिखते थे तो चली जानते हैं एक सिर्विल इंजीनियर वालिवूर्ड टक कैसे पहुंचा अनिरूद कजन 20 दिस्टंबर 1949 को 13 दू की पढ़ाई की बच्पन से अनुरुद्ध एक सेलिवेटी बनना चाहते थे इसलिए कोलेज के पढ़ाई करने के बाद उन्होंने फिल्म एंड टेलिविजन इस्टूट अप इंडिया वुड़े में एप्लाई कर दिया और उनका सेलेक्शन भी हो गया लेकिन उनकी कि लोग उनसे डणने लगे हैं पहले तो समझ नहीं आया कि क्या हुआ है जब गौर किया तो पता चला उनका चेहरा हात और पैर असमान और अनुपास से बाहर होते जा रहे थे नाक आगे की और निकल आई थेली पैर के पंजे कान इन सब का काल बढ़ गया थे डांटरी ज रामसे ब्रदस अपने भूतिया फिल्म के लिए एक लंबे कतकाठी का आदमी ढूंड रहे थे अनिरुद्ध के एक दोस ने उन्हें रामसे ब्रदस के बारे में बताया अनिरुद्ध जब वहां पहुंचे तो दोनों रामसे ब्रदस खुशी से उचल पड़े क्योंकि उन चाना मंदर गलीज हुई और ब्लॉकबास्टर साबित हुई इस फिल्म ने सामरी नाम इतना फिमस हुआ कि अगले ही साल रामसे ब्रदस ने अनिरुद्ध के लेकर सामरी नाम की फिलने बनाई और 1990 में बंदरवाजा जिसमें अनिरुद्ध ने नेवला नाम के वेंपायर क किया था क्योंकि अनिरुद्ध नाम कठीन सा था लेकिन कुछ साल बात वे अपने असली नाम से काम करने लगे अनिरुद्ध ने लगभख 40-45 फिल्मों में काम किया हिंदी फिल्मों के लाबा उन्होंने हालिवुड की फिल्म जंगल बुक की जो 1994 में लीज हुई उससे पह अनिरुद्ध में एक गैंगेश्टर महम्मद इकबाल सेख जो इसी बिमारी से पीडित था उसकी सकल अनिरुद्ध से काफी मिलती थी इसलिए अनिरुद्ध में उसे पुराना मंदिर कहा जाला था एफवावी फैली थी कि महम्मद इकबाल नहीं पुराना मंदिर में सैता का रोल किया था, और मेला फिल्म सो महांबist इकबाल के साथ अपने आप ही जुड़िया था एक इंक्काउंटर महांब पत्रकारों ने छाब दिया कि अनिर५द ही महांबड इकबाल से था, क्योंकि मेला फिल्मेंक लुत ने फिल्मों सेख दोनों अलग-अलग बेख दी थे इसके बारे 2010 तक बी ए आर सी के काम में इतने बीजी रहे की दिल्मी दुनिया से उनका संपर्क हमेशा के लिए टूड़ गया दोस्तों अगर आप अपनी किसी मजबूरी से अपने सपनों को सकार नहीं कर पाते हैं तो आपको अंडिरुद अगरवाल से सीखना चाहिए और सिन्योजित और स्यम धंक से अपने सपनों को सकार करना चाहिए तो दोस्तों वीडियो के सारा का मुझे कमेंट करके जरूर बता है वीडियो अच्छा लगाते वीडियो को लाइक कीते शेयर कीते चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल लाकन जरूर दबाएं ताकि नए वीडियो को नोडिफिकेशन आपको तुरन मिले